हेलो गाइस मेरे नाम है निल और आप देखे हैं डार्क लाइट गेमिंग वाइट यह और वापस से आज एक हो मैं करने गेम प्ले के साथ अभी पता है मेरे पॉइंट से गेरे काफी ज़दा गड़ चुके हैं काफी ज़दा लैक कर रहा था फून और मैं लगातार मैच हा रहा हूँ कहा 97 पोजिशन पे गया था और वहाँ से सीधे लात मारके में कुछ 26 सा तक ले के आये थे और फिर अब वाबस से पॉइंट्स अफकॉर्स बढ़ गया है मेरे अभी मेरे पास जो है 28, 120 कुछ ट्रॉफीज हैं तो इतने तक पहुशते पहुशते में काफी तरीके के प्लेयर्स मिले उन्ही में से एक है ये devotee of महादेव सोश्राव महादेव का भक्त है ये इतना जादा टॉक्सिक महादेव को कहा जाता है कि उनसे जादा शांत चीज इस दुनिया में और कोई नहीं है और ये महादेव का भक्त है ऐसे जो लोग है न मेरे को पता है कि और ट्रेंड के लिए आते हैं भक्तोगेरा बनने इनको बस लगता है कि कूल बन जाएंगे भगवान का नाम लेंगे हर एक जगह पे तो और कुछ नहीं है ये भगवान के नाम का फायदा उठा रहा और कुछ भी नहीं बस इतना ही कर रहा है ये मतलब इतना कौन टॉक्सिक होता है मानता हूँ मज़े के लिए लेकिन तुम मज़े मज़े में जो है नकिजी का फोन तुड़वा दोगे इस तरह में लोग कभी कई बहुत ज़़दा इमोशनल हो जाते हैं गेम के साथ और मेरा एक दोस्त कार्थी को इसने अल्रेड़ी फोन तोड़ा हुआ है तो मेरे को पता है कि फोन तोड़ देते बहुत सारी लोग और इतना टॉक्सिक हो जाएगा तो लोग फोन तोड़ भी सकते हैं अगर हार जाये तो मैं जब इससे हारा तब मेरा भी बहुत ज़़दा मूड खरा हुआ था और इमोट जितने सारे कर रहा था खतरना खतरना ख़ाले मेरे को भी लग रहा था क्यार मैं क्या कर दो इसको लेकिन अफकोस सामने तो पढ़ नहीं जाएगा यह मेरे पास और उस बार भी इस ते जो है ना काफी जाद है जो है बहुत बार कमांडर प्रेस को स्पैम किया था तब मेरे कमांडर प्रेस स्पैम को जो है रोकते आता नहीं था कि पैसिव होना पड़ता है मैं क्यों अग्रेशन के साथ खेलता था और मैं हार जाता था हमेशा ही लेकिन फिर बाद में जो है मैंने gameplay में थोड़ा सा changes लेकिया है मैं थोड़ा सा जो है passive हो गया commander press के against, bull walk के against तो फिल्म में को काफी जादा जो है ना मतलब सही हो गया, सहूलियत मिल गई यह आनाम से हराया जा सकता है और यहाँ पर भी हस रहा है यह जबकि खुद हार गया बेशरम भी बहुत जादा है और यहाँ पर इसका iron clad आ चुका है और इसके जो है emotes तो वो रुक नहीं रहे हसने वाले हर एक toxic emotes रखा है यह केवल और गेवल इसको पता नहीं मजा क्या आता है ऐसे करके इसको नहीं पता है कि इनसान कितना ज़दा emotional होता है कभी कभी game के साथ उसका mode कितना खराब होता है तभी वो game खेलने के लिए आता है और उसके बाद अगर कोई ऐसा behave करे न तो फिर तो यार लग जाते है लोगों के चलो यह सब बाते तो आप होती रहेंगी यहाँ पे कुछ jam kick करना चाहिए था लेकिन ठीक है कोई बात नहीं यह अब मेरे पास kever होट के और पैसेट hp बचे है लेकिन फिर भी मैंने आधे ज़ादा health अपने 112 hp से ही खतम कर दी थी मारकस ने अल्रेडी अपना पूरा का पूरा काम कर दिया है और यहाँ पे हो गया मेरा मारकस शहीद कोई बात नहीं अभी भी अपन के पास दो-दो characters बचे हुए है आज मैं वापस से अपनी Helga को लेके आगे था अपनी team में क्योंकि बहुत ज़ादा lag कर रहा था और मैं बाकी जो characters है उनके साथ इतना risk नहीं उठा सकता था इतना lag के बाद क्योंकि मैं ज़ादा pro हूँ नहीं बाकी मतलब characters होगे रहा के साथ मैं इनके साथ भी pro नहीं हूँ of course लेकिन इतना ज़ादा lag करेगा तो एकदम noob से भी ज़ादा घटिया खेलूँगा मैं इसलिए मैंने typical characters अपने उठा लिए यहाँ पर critical attack लगा मेरे को यह उसका shadow connect हुआ कोई नहीं कोई नहीं और तुम देख रहा हो मेरा जो यह fps का sign है कितना ज़ादा खतरना का रहा है बहुत ज़ादा lag हो रहा है यार इस ताइम पर मेरा phone मैं पागल हो गया हूँ इस ताइम पर phone के साथ अपने मतलब मेरी कोई गलती नहीं उसके बाद भी lag करता है और आज तो phone मेरा 48 या 49 degree Celsius पर चला गया था इतना heat हो गया था यहाँ पर उसको shining dash लगा और उसके पास काफी कम health बची हुई है और क्या अपनी hell गा after life में चल जाएगी क्या इतना गंदा मार और fps drop हो रहे है मेरे अभी से ही इस गेम की बाद मैंने फोन एकदम से बंद कर दिया था क्योंकि 48 डिग्री Celsius of course पाँज गया था मैं खुद डर गया था कि साला यह क्या होगे कहीं फटवट न जाए चलो यहाँ पर उसका iron clad खताम हो चुका और मैं उसके उपर हसने वाले कुछ emotes कर रहा हूँ of course मैं करूंगा यार बहुत जाए टॉक्सिक है इसके उपर मैंने अल्रेडी एक वीडियो बनाई होई है अगर किसी को नहीं पता है तो और देखो इसके जो emotes वो देख लो मैंने भी उपस वगेरा किया और इसका shang आच चुका है मेरे पास अपनी full on जो shining dash का बार था वो था और मैंने इसको पेल दिया एक shining dash यह upper attack लगा और यहाँ पे मैंने थोड़ी सी गलती कर दी इसलिए में फस गया ठीक है हलगा वापस से shining dash मतलब कर सकती है कभी भी अपने after life में जा चुकी है यह heavy लगा और यहाँ पे shining dash यहाँ पे फिर से मैंने गलती की इमेल थोड़ा से जादा rush करने की कोशिश करने लगा था इसलिए मैंने पढ़ गया और बहुत ही कम health बची है मेरे पास हाँ यहाँ पे मेरी हलगा खतम हो चुके लेकिन अभी उसके पास काफी कम health है मैं आराम से उसको यहाँ से हरा तो सकता हूँ लेकिन सारजे है मेरे पास सारजे दो तरीके से जलता है या तो फिर बरबाद हो जाता है या तो फिर बरबाद कर देता है देखते हैं क्या होता है यहाँ पे अभी भी इसके emotes नहीं रुक रहे है और मैं lag से थोड़ा सा परिशान था इसलिए मैं सोच रहा था कहीं यह बाजी पलटना जाए मैं फोकस करने के कोशिश कर रहा था यहाँ पे फिर से मैंने वही सेम गलती कर दी शेह और यहाँ पे उसका पुरा-पुरा कॉम्बो लग गया ठीक है ठीक है आधी हेल्थ हो गयार शेंग के एक कॉम्बो की वज़े से और इसने ग्रैब भी किया जबकि यह ग्रैब मेरा था उसके बाद भी इसी तरह में चिड होती है फ्पियस से वो मेरा ग्रैब था ठीक है यहाँ पे उसको लग गया ठृस्टी हैमर और काफी खतरनाग डैमेज लगा बहुत ही कम हेल्थ उसको चाहिए अब ठीक है बहुत ही कम हेल्थ बची है यहाँ पर मैं बच गया उसके जो है उससे कॉंबों से खत्रणाना कॉंबों अगर यह वाला कॉंबों लगता तो मैं पढ़ जाता ठीक ठीक है यहाँ सब मैं जीत सकता हूं और हाँ मैं फाइनली जीत गया भी हाँ से मैं इमोट सो गया करूँगा उसके उपर बहुत सारे वीडियो पसंद है तो प्लीज वीडियो को लाइक हो चैनल सब्सक्राइब कर देना भूलना मत ठीक है न एक असर सब्सक्राइबर सो गया करने तो इसलिए ठीक है बाई बाई से